Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करें ब्रेड से ऐसी नाश्ता की रेसिपी फ्रेंड्स, जिसको हम बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से बना के तैयार करेंगे। ये बचे वाले ब्रेड है, आप चाहो तो ताज़े वाले ब्रेड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इस नाश्ते को बनाने के लिए मिक्सर जार लेना है, फिर दो से तीन हरी मिर्च, एक इंच अदरक और एक मीडियम साइज़ की प्याज को इस तरह से बारीक कट करके डाल देना है। मिक्सर जार में इस तरह से डाल देना है और आधी कटोरी मैंने इस तरह से सूजी डालनी। सूजी आप कोई सा भी ले सकते हैं, मोटी पतली कोई सा भी सूजी से इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो मैंने आधी कटोरी सूजी ली है और जो ब्रेड है ना उसको इस तरह से टुकड़ों में तोड़ के डाल देना है। आप चाहो तो इसको कट भी कर सकते हैं। इस तरह इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने आधी कटोरी सूजी और पाँच से छः ब्रेड को इस तरह से मैंने तोड़ के डाल दिए हैं। मैंने ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया ब्रेड का, तो इस तरह से आधी कटोरी सूजी और पाँच से छः इसमें ब्रेड तोड़ के डाल दीजिए। तो इस तरह से बारी बारी करके मैंने सभी ब्रेड को तोड़ के डाल दिए हैं। सभी ब्रेड को इस तरह से मिक्सर जार में डालने के बाद इसमें मैंने आधी कटोरी पानी डाले हैं। सिर्फ आधी कटोरी डालना फ्रेंड, ज़्यादा नहीं डालना है। और इसका स्मूथ हमको बैटर बना के तैयार कर लेना। तो इस तरह से मैंने इसका स्मूथ बैटर बना लिया, इसमें कोई भी लम्स नहीं है। फिर एक कढ़ाई लीजिए, गैस ऑन करके, और कढ़ाई में एक चम्मच इस तरह से मैंने तेल डाले हैं। ज़्यादा तेल नहीं डालें, सिर्फ एक ही चम्मच इस तरह से डालिए। और तेल का हल्का सा गर्म होने के बाद इसमें मैंने आधी छोटी चम्मच खड़ा जीरा डाले हैं, कच्चा जीरा। तो इस तरह से आधी छोटी चम्मच जीरा डालिए और आधी छोटी चम्मच काली वाली सरसों इस तरह से मैंने डाल दिए हैं। दोनों का हल्का सा कलर चेंज होने के बाद एक मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक टुकड़ों में कट करके डाल दिए हैं। इस तरह से हम बहुत ही सिंपल तरीके से इस नाश्ते को बना के तैयार करेंगे फ्रेंड्स। और इन दोनों को दो से तीन मिनट तक अच्छे से चला लीजिए। और एक kacche aalu को मैंने इस तरह से ग्रेट करके अच्छे से धो के ना इस तरह से डाल दिए हैं। इस तरह से kacche aalu से ना हम इस नाश्ते को बहुत ही सिंपल तरीके से बना के तैयार करेंगे। टमाटर और kacche aalu को एक से दो मिनट पकाने के बाद आधी छोटी चम्मच नमक या नमक अपनी टेस्टी के अनुसार डालें और इसको भी एक से दो मिनट पका लिया। हल्का सा टमाटर सॉफ्ट होने तक ही पकाना है। आलू को मैं बहुत ही पतले वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लिया था फ्रेंड्स, तो इसको पकने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो इस तरह से मैंने आलू और टमाटर को अच्छे से पका लिया। फिर इस नाश्ते में मैंने आधी छोटी इस तरह से मैंने हल्दी डालें। हल्दी सिर्फ कलर के लिए डालें, आधी छोटी चम्मच। तो हल्दी डालने के बाद इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद जो बैटर हम लोग सूजी और ब्रेड का बना के रखे थे ना, उसको इस तरह से डाल दीजिए। और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें और इस अच्छे से चलाते हुए इसको हमको डो फॉर्म में इसको ले आना है। तो इस तरह से बहुत ही झटपटे डो फॉर्म में आ जाता है। इस तरह से गैस का फ्लेम लो रख के ना इस तरह से चलाते रहिए। तीन से चार मिनट में ना बहुत ही अच्छे से हमारा डो बन के तैयार हो जाएगा। इस तरह से चलाते रहिए ताकि हमारे डो चिपके ना। तो दो से तीन मिनट के बाद इस तरह से बहुत ही अच्छे से चिकना डो हमारा बन के तैयार हो गया है। इसी तरह का परफेक्ट डो हमको चाहिए इस नाश्ते को बनाने के लिए। तो इस तरह से डो अच्छे से बनने के बाद ना इसको एक प्लेट में निकालिए।
या बोर्ड में इस तरह से मैंने निकाल के तैयार कर लिया। बोर्ड में मैंने हल्का सा पहले से तेल लगा लिए थे और हल्का सा ठंडा होने के बाद ना हाथों में तेल लगा लीजिए और इस तरह से बहुत ही अच्छे से चिकना डो हमको बना के तैयार। इस नाश्ते को बनाने के लिए ज़्यादा समय नहीं लगता फ्रेंड्स, बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है। तो इस तरह से हाथों की सहायता से इसको मैंने अच्छे से चिकना डो बना के तैयार कर लिया। फिर इस नाश्ते को मैंने इस तरह से शेप दे दिया। आप चाहो तो अपनी मनपसंद अनुसार इसको शेप में दे सकते हैं। तो इस तरह से मैंने छोटा छोटा राउंड शेप में करके सिलेंडर का शेप दे दिया है। तो इस तरह से बारी बारी करके ना सभी नाश्ते को हमको बना के तैयार कर लेना। बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से इस क्रिस्पी नाश्ता को आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा फ्रेंड। बारी बारी करके ना मैंने इस तरह से सभी को तैयार कर लिया है। सभी तैयार करने के बाद ना इस नाश्ते को हम लोग फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए सब एक पैन में मैंने इस तरह से तीन से चार बड़े चम्मच तेल गरम कर लिए। तेल का हल्का सा गर्म होने के बाद ना जो नाश्ता बना के रखे थे ना उसको इस तरह से बारी बारी करके डाल देना है। इस नाश्ते को पकने में ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं पड़ती, बहुत ही कम तेल में इस तरह से हम इस नाश्ते को बहुत ही क्रिस्पी बना के तैयार कर सकते हैं। सभी नाश्ते को इस तरह से डालने के बाद ना नीचे से हल्का सा कलर चेंज होने के बाद ना इस तरह से बारी बारी करके ना सभी नाश्ते को अलटते पलटते हमको क्रिस्प होने तक पका लेना है। बहुत ही झटपट ही क्रिस्प हो जाता है। और इस नाश्ते को पकाने के लिए गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम रहना चाहिए फ्रेंड्स, क्योंकि हमारे आटे पहले से पक गया ना तो लो फ्लेम गैस में हम इस नाश्ते को पकाएंगे ना तो तेल बहुत ही एब्जॉर्ब कर लेगा। तो इस इस नाश्ते को हम हाई टू मीडियम गैस में ही इसको क्रिस्प होने तक पका लेना है। तो इस तरह से अलटते पलटते हमको सभी नाश्ते को इसी तरह से क्रिस्प होने तक पका लेना है। बहुत ही ये टेस्टी लगती है। अचानक से अगर आपके घर में मेहमान आ जाए ना तो घर में रखी बेसिक सामानों से इस नाश्ते को बहुत ही झटपट बना के तैयार कर सकते हैं, जो छोटों से लेकर बड़ों को खूब पसंद आएगी और मेहमान भी पूछेंगे इसको कैसे बनाएं, इतना स्वादिष्ट बन के तैयार होती है। तो इस तरह से अलटते पलटते हमको सभी नाश्ते तीन से चार मिनट में बहुत ही अच्छे से हमारे नाश्ता क्रिस्प हो जाता है। लेकिन इसी तरह से हमको बारी बारी करके ना सभी को इस तरह से अलटते पलटते रहना, क्योंकि ये सिलेंडर का शेप ना फ्रेंड्स, तो सभी तरफ से अच्छे से क्रिस्प हो हमारा नाश्ता, इसलिए ना इस तरह से हमको अलटते पलटते सभी को अच्छे से क्रिस्प होने तक पका लेना। इस तरह से कलर चेंज होने के बाद बारी बारी करके ना सभी नाश्ते को निकाल लीजिए और बच्चे वाले नाश्ते को भी ना इसी तरह से हमको सेम प्रोसेस से फ्राई करके तैयार कर लेना है। तो इस तरह से मैंने सभी नाश्ते को तैयार कर लिया है। आप देख भी सकते हैं कितना क्रिस्पी हमारी नाश्ता बन के तैयार हुई, अंदर से सॉफ्ट ऊपर से क्रिस्पी बन के तैयार हुई है। तो इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो इसी तरह नए नए रेसिपी मैं रोज़ अपलोड करती हूँ, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके डेली न्यू रेसिपी देख देख सकते हैं। तो इसी तरह स्वादिष्ट रेसिपी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.